Hello friends, welcome to my YouTube channel GK Info Tuber. Friends, English literature में आज एक ब्रीफ ओवरव्यू करने जा रहे हैं। English literature जो एजेस हैं हमारे एट पीरियड्स हैं लिटरेचर के, वो करने जा रहे हैं। इसमें से एक क्वेश्चन कंफर्म आता है किसी भी एग्जाम में और डीएसएसबी में दो से तीन भी आ जाते हैं और Nd grade और 1st grade में भी इनका क्वेश्चन देखने को मिलता है। तो सबसे पहला हमारा पीरियड है ओल्ड English पीरियड। उसका टाइम पीरियड क्या है, 450 टू 1066। तो इसको एंग्लो सैक्सन पीरियड के नाम से भी जाना जाता है। तो इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ है नहीं। एक बियोवुल्फ नाम की एक जो सबसे पुराना एपिक था वो इसके अंदर देखने को मिलता है, लेकिन उनका जो राइटर है उनका नाम नहीं पता। उसके बाद आता है मिडल English पीरियड। इसको हम एज ऑफ चौसर के नाम से जानते हैं। तो one zero six six, six six to fifteen hundred के बीच का ये जो टाइम पीरियड रहता है इसको मिडल English या एज ऑफ चौसर के नाम से जाना जाता है। तो इसमें चौसर के वर्क इंपॉर्टेंट है, कैंटरबरी टेल और, और भी इनके तीन चार वर्क हैं। रोमन डेला रोज हो गया, जैसे एक डचेस बुक जो डचेस के लिए बुक लिखा था उन्होंने, वो हो गया। तीन चार इनके वर्क हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है। तो उसके बाद आता है हमारा रेनेसा। रेनेसा क्या है, इटली के फ्लोरेंस शहर में आया था और 1500 से लेकर के 1660 तक का ये टाइम पीरियड रहा है। रेनेसा का मतलब है रिवाइवल, दोबारा से इंटरेस्ट दिखाना लिटरेचर के अंदर, और लोगों ने ऐसे ऐसा मतलब लिटरेचर लिखना शुरू कर दिया था जिसमें रिवाइवल की बातें हों, पुनर्जागरण जिसको हम कह सकते हैं, वो आया था। तो रेनेसा को हम तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, वैसे तो चार पार्ट में है ये, लेकिन तीन पार्ट इसके मेनली हैं, एलिजाबेथन पीरियड, जैकोबियन पीरियड और कैरोलिन एज, और थोड़ा सा ये कॉमनवेल्थ पीरियड भी इसको मानते हैं। तो पहला है एलिजाबेथन पीरियड। एलिजाबेथन पीरियड का मतलब क्या है, जब महारानी एलिजाबेथ का शासन चल रहा था तो उस टाइम में जो लिटरेचर लिखा गया उसको बोलते हैं एलिजाबेथन पीरियड। तो उनका शासन कब तक रहा, पंद्रह सौ अट्ठावन से लेकर के 1603 तक। और उस टाइम में सबसे इंपॉर्टेंट जो प्ले राइट या पोइट्स या सोनेटियर माने जाते हैं वो शेक्सपियर माने जाते हैं। बेन जॉनसन भी उसी टाइम के हैं, क्रिस्टोफर मार्लोवे वो भी, मार्लो भी उसी टाइम के हैं। तो लेकिन शेक्सपियर है वो बहुत ज़्यादा उन दिनों मतलब उनका नाम बहुत ज़्यादा चल रहा था, उन्होंने बहुत ज़्यादा प्ले राइट, प्ले लिखे हैं, इसलिए बहुत अच्छे प्ले राइट कहलाए वो। उसके बाद आता है जैकोबियन पीरियड। जैकोबियन पीरियड जो किंग जेम्स हैं वो स्कॉटलैंड के राजा थे, फोर्थ नंबर के राजा थे और इंग्लैंड में आकर के वो फर्स्ट राजा बने थे। तो जैकोब का मतलब, जेम्स का मतलब है वो लेटिन के अंदर जैकोब कहलाता है, इसलिए इसको जैकोबियन पीरियड के नाम से जाना गया। तो उन्होंने शासन किया था 1603 से लेकर के 1625 तक। और उस टाइम में जो इम्पोर्टेंट जो लोग थे लिखने वाले वो थे बेन जॉनसन और जॉर्ज चैपमैन हो गए, जॉन वेबस्टर हो गए, जिन्होंने वो लिखा था डचेस ऑफ माल्फी वगैरह, तो वो उन इसी टाइम के हैं। उसके बाद आता है कैरोलिन एज। कैरोलिन एज का टाइम पीरियड क्या है, सोलह सौ पच्चीस से लेकर के सोलह सौ उनचास तक का। वैसे तो मेनली ये पीरियड क्या है, पंद्रह सौ लेकर के सोलह सौ साठ तक का है, लेकिन इसमें तीन पीरियड हो गए। एलिजाबेथन पीरियड जिसको गोल्डन एज माना जाता है लिटरेचर की, जैकोबियन पीरियड जिस 1603 से 1625 का टाइम, किंग जेम्स का टाइम, और कैरोलिन एज में 1625 से लेकर के सोलह सौ उनचास का टाइम। तो इसमें क्या हुआ कि कैरोलिन एज के अंदर जो हमारे जो पोइट्स वगैरह थे वो थे थॉमस कैरू हो गए, रिचर्ड लवलेस हो गए, जॉन सकलिंग हो गए और हेनरी वोगन हो गए, जॉर्ज हर्बर्ट हो गए, जो मेटाफिजिकल पोइट्स थे वो भी इसके अंदर आ जाते हैं कैरोलिन एज। उसके बाद आता है कॉमनवेल्थ पीरियड। कॉमनवेल्थ पीरियड का टाइम फिर जो सोलह सौ उनचास से 1660 का टाइम बच गया, प्यूरिटन एज के नाम से भी इसको जाना जाता है। और ये प्यूरिटन एज मानी जाती है तब इंग्लैंड में मोनार्की नहीं थी और चार्ल्स जो वन है उनकी डेथ के बाद में ओलिवर जो क्रोमवेल है वो पावर में आए थे और उनकी डेथ फिर सोलह सौ अट्ठावन में हो गई थी। फिर इनका बेटा जो रिचार्ड है, रिचार्ड क्रोमवेल है, वो रूलर बने थे और वो 1660 तक रहे थे और धीरे धीरे करके लोगों को मोनार्की है वो एसेंशियल लगने लगी और ये जो कॉमनवेल्थ पीरियड है वो ख़त्म होने लगा, प्यूरिटनिज्म है वो ख़त्म होने लगा धीरे धीरे। उसके बाद आता है फोर्थ नंबर का पीरियड हमारा neo classical age. Neo classical age का मतलब सोलह सौ साठ से लेकर के सत्रह सौ पचासी तक का है। तो इसमें क्या है, रेस्टोरेंट, ये भी तीन पार्ट में डिवाइड है, रेस्टोरेशन पीरियड हो गया, अगस्तन एज हो गई और एज ऑफ सेंसिबिलिटी। तो इसमें क्या होता है कि जो नियो क्लासिकल है इसमें ड्राइडन वगैरह आते हैं और रेस्टोरेशन पीरियड है, उसमें रेस्टोरेशन पीरियड का मतलब रिस्टोर करना, किसी भी चीज़ को रिस्टोर करना। तो 1660 से लेकर के 1700 के टाइम पीरियड को रेस्टोरेशन पीरियड के नाम से, आपको क्या याद रखना है इसमें, पीरियड का नाम याद रखना है और टाइम ऑफ वो याद रखना है, इसका टाइम पीरियड क्या रहा है और इसको किस नाम से जाना जाता है। तो 1660 से लेकर के 1700 तक रेस्टोरेशन पीरियड माना जाता है। विलियम कॉन्ग्रीव जिन्होंने रेस्टोरेशन कॉमेडी लिखी थी उन दिनों, रिचर्ड शेरिडन थे। और ऑगस्टन एज है वो सत्रह सौ लेकर के सत्रह सौ पैंतालीस तक, इसको एज ऑफ पोप भी माना जाता है। अलेक्जेंडर पोप, और इस टाइम में स्टायर लिखने लग गए थे लोग, तो एज ऑफ पोप कहलाता है। मोक एपिक वगैरह भी इन्होंने लिखे थे। उसके बाद आता है एज ऑफ सेंसिबिलिटी, सेंस से लोग लिखने लगे थे लिटरेचर को। 1745 से लेकर के सत्रह सौ पचासी इसको age of Johnson, doctor Johnson है वो एज ऑफ जॉनसन के नाम से इसको जाना जाता है, 1745 से सत्रह सौ पचासी। तो नियो क्लासिकल में ये सभी आगे, ड्राइडन आगे, पोप आगे, सैमुअल जॉनसन आगे और इधर विलियम कॉन्ग्रीव आगे, रेस्टोरेशन कॉमेडी वगैरह सब इसके अंदर ही लिखी गई थी। तो ये हमारी फोर्थ नंबर की एज है, वो 1660 से लेकर के सत्रह सौ पचासी तक रही और इसको तीन पार्ट में डिवाइड किया गया। आगे बात आती है हमारी important romantic age. Five number की जो एज है हमारी वो रोमांटिक एज, इसका टाइम पीरियड सत्रह सौ पचासी से अठारह सौ बत्तीस या तीस के आसपास माना जाता है, क्योंकि सत्रह सौ नवासी के अंदर जो हमारा लिरिकल बैलेड्स लिखा गया था तो उसके साथ से ही रोमांटिक पीरियड स्टार्ट हो गया था वैसे तो, लेकिन इसका थोड़ा सा टाइम पीरियड पहले ही मान लिया जाता है, सत्रह सौ पचासी भी माना जाता है और सत्रह सौ नवासी के आसपास भी मान लिया जाता है। तो ये 1830 भी मान सकते हैं और इसको 32 भी मान सकते हैं। तो इस एज के इंपॉर्टेंट पोइट्स आपको पता ही हैं सारे, वर्ड्सवर्थ हो गए, एस टी कोलरिज हो गए, उसके बाद हमारे जैसे हमारे वो एस टी कोलरिज के अलावा जो लॉर्ड बायरन हो गए, जॉन कीट्स हो गए और क्या कहते हैं, विलियम ब्लेक हो गए, ये सब हमारे क्या माने जाते हैं, हैजलिट हो गए, वो सब रोमांटिक एज के पोइट्स या राइटर वगैरह माने माने जाते हैं। उसके बाद आता है विक्टोरियन एज। विक्टोरियन एज नाम से ही पता आपको कि क्वीन विक्टोरिया का साम्राज्य कह सकते हैं इस टाइम में 1832 से लेकर के 1901 तक का। इसको विक्टोरियन एज माना जाता है। और विक्टोरियन एज में हमारे कौन कौन से, जैसे अल्फ्रेड टेनिसन हो गए, मैथ्यू अर्नोल्ड हो गए, वॉल्टर स्कॉट हो गए, ये सब हमारे कौन से, रॉबर्ट ब्राउनिंग हो गए, जिनको उनके ड्रामेटिक मोनोलॉग के लिए बहुत अधिक मतलब माना जाता है। और प्री रेफलाइट भी इसी टाइम में आए थे, प्री लेफ़्ट टाइम डीजी रोसेटी है, जैसे क्रिस्टीना रोसेटी है, वो सब विक्टोरियन एज के ही माने जाते हैं। उसके बाद आता है हमारा मॉडर्न एज। मॉडर्न एज को 1901 से 1940 तक माना जाता है। इसको एडवर्डियन एज, क्योंकि किंग एडवर्ड सेकंड का उस टाइम साम्राज्य चल रहा था, तो 1901 से 1940 तक जैसे हमारी वर्जीनिया वुल्फ हो गई, जेम्स जॉयस हो गए, उसके बाद डब्ल्यू वी यूट्स हो गए, डब्ल्यू एच ओडन हो गए, ये सब टी एस इलियट हो गए, ये सब हमारे मॉडर्न एज के पोइट्स या ऑथर माने जाते हैं। उसके बाद जो लास्ट में बच गया है वो हमारा पोस्ट मॉडर्न, इसका टाइम पीरियड 1945 भी मान लेते हैं, 1940 भी, मतलब 1940 के ऑनवर्ड जो आज तक चल रहा है उसको पोस्ट मॉडर्न एज के नाम से जाना जाता है। जैक डेरिडा वगैरह वो इसके अंदर ही आते हैं। तो ये हमारे टाइम पीरियड आपको नोट करके रखने हैं और बहुत अच्छे से इनको याद करना है। अभी पीछे मैं icond grade का मैंने एक पेपर देखा था, उसमें भी एलिजाबेथन जो पीरियड है उसका टाइम पूछ रखा था और उसमें ये चारों ऑप्शन थे, 1558 टू 1603 और ये 16 टू 5 वाला भी ऑप्शन था और 1649 वाला भी, और ये चारों के चारों ऑप्शन थे। कॉमनवेल्थ वाला, कैरोलिन, जैकोबियन और एलिजाबेथन, ये चारों पीरियड के टाइम दे रखे थे और पूछ रखा था कि एलिजाबेथन है वो पीरियड कौन सा टाइम था। तो इसमें आपको बड़े ध्यान से देखना है। और पहला हमारा ओल्ड इंग्लिश हो गया, दूसरा मिडिल इंग्लिश हो गया, तीसरा रेनेसा में एलिजाबेथन, जैकोबियन, कैरोलिन और कॉमनवेल्थ हो गया। उसके बाद नियो क्लासिकल, ये भी तीन पार्ट में डिवाइड है, रेस्टोरेशन, ऑगस्टन एज और एज ऑफ सेंसिबिलिटी, और इसको एज ऑफ इनलाइटमेंट के नाम से भी जानते हैं। रोमांटिक एज में आपको पता ही है, विलियम वर्डवर्थ जैसे इंपॉर्टेंट पोइट्स नेचर के अंदर, मतलब नेचर के ऊपर ये लिखने लगे थे। उसके बाद विक्टोरियन एज की क्वीन विक्टोरिया के शासन के अंदर ये लिखते थे। और मॉडर्न में आपको बता ही दिया मैंने वर्जीनिया वुल्फ वगैरह, और उसके बाद में पोस्ट मॉडर्न जो आज तक चला आ रहा है 1940 या 45 के बाद में। तो ये हमारी एजेज रही। आगे हम वन बाय वन एक एक एजेज को देखेंगे और जो इम्पोर्टेंट होगा वह मैं, वो मैं करवा दूँगी, और ये आपको बहुत अच्छे से इनको लर्न करना है। Take care, bye bye.